आपको बताने वाले हैं बिहार राजमे इस्थित कैमूर जिला के बारे में तो दोस्तो वीडियोस को पूरा देखिएगा और अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और वी वीडियोस देखने के लिए नीचे दिये हुए लाल कलर के बटन को दबा कर आप हमारे चनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा और दोस्तो अगर आप अपने जिला के बारे में जाना चाहते हैं तो भी हमें नीचे कोमेंट करकर ज़रूर बताएगा दोस्तो कैमूर जिला यह जिला भारत देश के बिहार राजम इस्तित बिहार के कुल 39 जिलों में से एक कैमूर जिला के नाम से जाना जाता है कैमूर जिला पहले रोहताज जिले का हिस्सा हुआ करता था बाद में कैमूर को रोहताज जिला से अलग कर दिया गया इस जिले की अस्थापना 1993 में होई थी कैमूर जिला दिहार के पूरो भाकियोद बसा हुआ है जिस वज़े से इस जिले की सिमा उत्तरफर्देश राजी से मिलती है कैमूर जिले का हेट कौर्टर ओपिस भभुवा सहर में मौजूद है और कैमूर जिला पटना मंडल की अंतरगत आता है कैमूर जिला के दो पुड़ोसी जिला है रोताज जिला और बकसर जिला ये मैं आपको विहार के जिले का नाम बता रहा हूँ कैमूर जिला में दो तैसिल एक लोगसभा, दो नगरपाली का 17 पुलिस स्टेशन, पांच सरकाली कॉलेज, दो मुख्य विजली घर, तिन मुख्य सरकारी अस्पताल और 1700 गाओं में बता हुआ है च्छतरफल की बात करें तो बिहार के कैमूर जिले का कुल च्छतरफल 33,33 वर के किलो मीटर में फाइला हुआ है और आबादी की बात करें तो वर्स 2011 के जनगाना के अनुसाथ कैमूर जिला की कुल आबादी 16,26,384 है इस 16,26,000 में फुर्सो की कुल आबादी 8,47,784 और महिला की कुल आबादी 7,89,116 है पैमूर जिले का अप्सट लिंगान उपाद 900 के करीब है यानि की यहाँ पर एक हजर पुर्स पर 900 महिला है कैमूर जिला में हिंदु धर्म की अबादी 89,30 तथा मुस्लिम धर्म की अबादी 69,9 पर थीशत है कैमूर जिला के मुख्ञ नदी का नाम कर्मनासा नदी वद दुरगाउती नदी है दुर्गावती नदी के किनारे पर बसा यह जिला बिहार की राजधाने पटना से महज 184 किलोमीटर तथा देश की राजधाने दिल्ली से लगबग 946 किलोमीटर की दोरी पर बसा हुआ है कैमूर जिला के मुखे बोले जानी वाली भासा भोजपूरी है यहाँ पर 90% लोग भोजपूरी बोलते हैं इसके अलावा 7% हिंदी बोलते हैं और 2% उर्दू बोलते हैं सड़क रास्ते की बात करें तो इस जिला में कई से छोटे बड़े सड़क हैं जिसके माध्यम से यहाँ के लोग बिहार और उत्तर परदेश के बड़े-बड़े सहरों में जा सकते हैं वैसे इस जिला के माध्यम से नेशनल हाईवे संख्या 2 और नेशनल हाईवे संख्या 30 गुजरती है जो आगे चलकर विहार के बढ़े बढ़े जिलों के साथ जुड़ती है यह जिला बस के माध्यम से भी परोसी जिला और जिला के छोटे बड़ी गाओं तक भी बस सेवा मुवया परदान कराती है रेलवे इस्टेशन की बात करें तो कायमूर जिला के मुख रेलवे इस्टेशन का नाम भववा रोड रेलवे इस्टेशन है इस railway station में 5 platform सामिल है और इस railway station के station code BBU है और भववा रोड railway station इस central railway zone के मुगल सराय दिविजन के अंतरगत आता है पर्याटन असल की बात करें तो बिहार का कैमूर जिला खुबसूरती के खजानों से पूरी तरह से भरपूर ववा मसुहूर है यहाँ पर कई ऐसे घुमने के अस्थाम है जहाँ पर लोग घुमकर आनंद ले सकते हैं यहाँ के पर्याटन अस्थर में सुमार मा मंदेश्वरी मंदीर कैमूर बिल्ड लाइफ सेंचरी तेलहर वाटरफाल तेलहर कुंड करकट वाटरफाल रामगड धुरवली आधिनामों से लोग काफी बाकी हैं सिच्छा की बात करें तो इस जिला में कई से छोटे बड़े स्कूल वा कॉलेज हैं जिसके माध्यम से यहाँ के बच्चे अच्छी तरह से सिच्छा प्राप्त कर सकते हैं वैसे इस जिले के कुछ माध्यकोड इसकूल वा कॉलेज के नाम इस परकार हैं भुपेश गुप्त इंटर कॉलेज, SSS मैला कॉलेज, दीप नराय नियादो कॉलेज, मुहम्मद अली कॉलेज, गवर्मेंट पॉल्ट टेकनीक कॉलेज, भगोती सिंग मिमोरियल वियेट कॉलेज, SM कॉलेज, यह सभी स्कूल वा कॉलेज कैमूर जिला में मौजूद हैं अस्पताल की बात करें तो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस गिला में तीन मुख सरकारी अस्पताल हैं, इसके अलावा कई ऐसे प्राइबेट अस्पताल भी सामिल हैं, जो कि यहां के लोगों को अपनी सेवा देती हैं यहां के मुख्य अस्पतालों में सुमार रंजना होस्पिटल, बाबू सीव गोविंद होस्पिटल, तिपाठी होस्पिटल, कुंद्रा जनसेवा होस्पिटल, और एस होस्पिटल, आदित होस्पिटल, प्यादिना में से लोग काफी वाकिव हैं दोस्तो विहार के कैमूर जिला के बारे में आपकी क्या राय है हमें नीचे कोमेंट करकर जरूर बताईएगा और दोस्तो वीडियो पुरा दिखने के लिए आपको दिल से धन्यवाद